अब हम अभ्यास देखेंगे एक पदेन उत्रत यानि एक शब्द में उत्तर दीजिए अंगुली माल है क्या आसी अंगुली माल कौन था दस्यू हो डाकू था श्रावस्ति नगरे क्या प्रवचनम करोती सम श्रावस्ति नगर में कौन प्रवचन कर रहा था महात्मा बुद्ध है महात्मा बुद्ध प्रवचन कर रहे थे बुद्ध से शांतम वद्नम द्रिष्टवा क्या जड़ी भूते है भवत बुद्ध के शांत मुख को देख कर कौन जडवत हो गया था अंगुली माल है अंगुली माल प्रिथक कर्णम की दृषम भवती अलग करना कैसा होता है सरलम कै बुद्धस्य पाद योहो एपतत कौन बुद्ध के चर्णों में गिर गया था अंगुली माल है अब हम देखेंगे प्रश्ण दो कै कम प्रती कत्यती कै यानि किसने कम प्रती किसके लिए कत्यती कहा या कौन किसके लिए कह रहा है लिखत लिखो सै दस्यू निर्दे अस्ती वह डाकू दया रहीत है किसने कहा था राजाने नरेश है राजाने यानि नरेश है और किसे कहा था महात्मा बुद्ध को तो कम है तो क्या आएगा महात्मा बुद्धम प्रती नरेश है महात्मा बुद्धम प्रती किसने कहा डाकुने या अंगुली मालने दस्युहू और किसे कहा महात्मा बुद्ध से तो महात्मा बुद्धन प्रती तब हस्तेन मरनाए एहम अत्र आगते है तुमारे हाथ से मरने के लिए मैं यहां आया हूँ किसने कहा था महात्मा बुद्धने तो कै यानि महात्मा बुद्ध है कम प्रती किसके लिए कहा था अंगुली मालम प्रती अब हम देखेंगे प्रश्ण तीन उदाहरन अनुसारेन प्रकृति प्रत्यम प्रिथक कुरुत उदाहरन के अंसार प्रकृति और प्रत्य को अलग करो। गन तुम धातु है हमारी गम और प्रत्य है इसमें तुमुन गन तुम गम से क्या बज़ेगा गन गन तुम कथ यत्वा कथ धातु कत्वा प्रत्य गत्वा गम धातु कत्वा प्रत्य अब हम देखेंगे प्रश्न 4 संदी छेदम कुरुत संदी विछेद करो प्रत्य वदत प्रती प्लस अवदत हसित वैव हसित्वा प्लस एव यथैव यथा प्लस एव एकाकेव एकाकी प्लस एव अब हम देखेंगे प्रश्न 5 स्थूल पदेन प्रश्न निर्मानम कुरुत यानि मोटे अक्षर या बोल्ड लेटर में जो दियो हुए है उनके आधार पर प्रश्न निर्मान करना है तस्य नाम अंगुली माल है आसित तस्य का प्रश्न क्या बनेगा कस्य कस्य नाम अंगुल आसित बुद्ध्य श्रावस्ति नगरे प्रवचनम करोतिसम बुद्ध्य यानि कह इद्रिशम कार्यं माकुरू इद्रिशम यानि कीद्रिशम बुद्धस्य वचनानि शुत्वा से एवदत बुद्ध से वचनानी वचनानी यानि कानी क्योंकि फलम फले फनानी वचनम वचने वचनानी तो किम के कानी अनंत्रम जनाहा दस्योह विशे एकत्यत अनंत्रम के दस्योह विशे एकत्यत अब हम देखेंगे प्रश्ण 6 उचितम विकल्पम चिनुत अब इसमें शब्द दे रखें और उसके आगे विभक्ति और वचन दे रखें तो हमने देखना है कौन सा सही है नरेश है तो कहां पे आना चीए नरेश यानि पुलिंग का शब्द है तो प्रतमा विभक्ति एक व शष्ठी विभक्ति क्योंकि जीवस्य जीवियों हो जीवा नाम तो जीवा नाम यानि बहु वचन शष्ठी विभक्ति बहु वचन हस्तेन बालकें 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 यानि तृत्य विभक्ति एक वचन वने सप्तमी विभक्ति एक वचन मरनाय यानि चतुर्थी व प्रश्न साथ अधो लिखीता नाम शब्दा नाम रूपाणी पूर्यत वचन दिया हुआ है तो वचन का कौन सा है यह नपुन सकलेंगे तो क्या हैगा वचनम वचने क्योंकि प्रत्मावी वक्ति का पूछा हुआ है हस्त अब पीछे देखिए त्रित्यावी वक्ति का क्या बन जाएगा व्रिक्ष अस्ये व्रिक्ष यो व्रिक्ष आणाम